Hello friends, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे CELPIP speaking task eight. तो CELPIP स्पीकिंग में टोटल एट ही टास्क होते हैं एंड आज हम लास्ट टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं। और इस टॉपिक के अंदर मैं आपको टॉपिक एक्सप्लेन करूंगी, उसका template बताऊंगी कि ओपनिंग क्लोजिंग आप कैसे कर सकते हैं और उसके साथ ही हम sample answer भी डिस्कस करेंगे। तो उससे आपको ये जो टॉपिक है, ये जो टास्क है, ये पूरा प्रॉपरली समझ में आ जाएगा। सो, अगर आप देखते हैं टास्क एट, इसका टाइटल कहता है describing an unusual situation. So जैसा कि टाइटल इटसेल्फ आपको बता रहा है, अनयूजुअल मतलब कुछ ऐसी सिचुएशन आपके पास आएगी जो बहुत ही डिफरेंट, बहुत ही वियर्ड या बहुत ही अजीब होगी, जिसको देख के शायद आपको लगे भी एग्जैक्टली कि यार ये क्या है, इसमें क्या बोलना है। ठीक है, तो कितनी भी वियर्ड हो सकती है ये फिर भी ठीक है, बट then किसी भी टाइप के पिक्चर वहाँ पे आ सकती है। इसके लिए आपको प्रिपरेशन टाइम जो है वो थर्टी सेकेंड मिलेगा और सिक्सटी सेकेंड के लिए आपने बोलना है वन मिनट के लिए। तो थर्टी सेकेंड पे आपने ये क्वेश्चन को भी रीड करना है, सिचुएशन को रीड करना इंपॉर्टेंट है और इसके साथ ही आपने जो भी पिक्चर है उस पिक्चर को देखना है। अब जो टास्क एट में भी पिक्चर आती है, पार्ट थ्री में भी पिक्चर आती है, इन दोनों पिक्चर में जो मेन डिफरेंस है वो ये है कि टास्क थ्री में आपने सिर्फ पिक्चर को एक्सप्लेन करना है, क्वेश्चन के स्टेटमेंट से आपका कोई लेना देना नहीं है, कोई कंसर्न नहीं है। जबकि यहाँ पर जो क्वेश्चन का स्टेटमेंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, उसी से आपको सिचुएशन पता लगेगी कि क्या सिचुएशन है, आप कहाँ पे है, किसको फ़ोन करना है, वो सब यहाँ से पता लगेगा। ठीक है, तो अभी हम क्वेश्चन रीड करते हैं। ये है you have seen a robot at a toy shop. तो आप किसी टॉय शॉप पे हैं, वहाँ पर आपने ये रोबोट देखा है that you wish to buy for your niece, जो आपने अपनी नीस के लिए परचेज करना है। But you are not allowed to take a photo, लेकिन अब आपको फ़ोटो खींचने की परमिशन नहीं है। फ़ोन your brother, brother को फ़ोन करना है तो ऑब्वियसली आपको किसी बॉय का नेम लेना पड़ेगा। नेम अगर दिया हुआ है तो हम सेम नेम लेंगे और अगर मेंशन्ड नहीं है तो हम अपनी मर्जी से कोई भी नेम ले सकते हैं। And provide a full and clear description of the toy and ask if you can buy it. तो ब्रदर को कॉल करके पहले तो उसे डिस्क्राइब करना है इस टॉय के बारे में और उसके बाद पूछना है कि क्या मैं ये परचेज़ कर लूँ। तो बेसिकली इस टॉय के बारे में आपने एक्सप्लेन करना है अपने ब्रदर को कॉल करके। अब हम डिस्कस करते हैं एक स्ट्रक्चर, एक common template opening and closing जो किसी भी पार्ट एट में आप यूज़ कर सकते हैं। So this is template for speaking task eight. अब इसकी ओपनिंग में हम कैसे करेंगे, हाय एडम। अब अगर नेम नहीं है तो ऑब्वियसली हम अपनी मर्जी से ले लेंगे, नेम दिया हुआ है तो आपको सेम नेम नेम ही लेना पड़ेगा। अब मान लो क्वेश्चन कहता है कि आप अपनी मदर को कॉल करो, फिर आप कैसे बोलोगे हाय मॉम। ठीक है, जिसको भी करना है उस हिसाब से आपने स्टार्ट करना है, हाय मॉम, हाय एडम। उसके बाद ओपनिंग आ गई, I am currently at, मैं अभी यहाँ पर हूँ। कहाँ पर हैं आप अपनी मर्जी से, जैसे ये टॉय शॉप के बारे में है तो आपने टॉय शॉप बता दिया, मार्केट है, कोई रेस्टोरेंट है, तो आप नेम बताओगे आप जहाँ पर हैं।
And I have come across something truly unique. Come across होता है मतलब मैंने कोई चीज़ देखी है जो सच में बहुत ही डिफरेंट है। Unfortunately I can't take a photo, लेकिन मैं फ़ोटो नहीं ले सकता। But let me describe it to you in detail. Photo नहीं ले सकता बट चलो ठीक है, मैं आपको इसके बारे में डिटेल में बताता हूँ। Now this opening you can speak about on any of the task eight, जैसा भी है आप उसके अंदर बोल सकते हैं। एंड क्लोजिंग होगी finally I think I have given you a good idea of what it looks like. तो I think मैंने अच्छा से समझा दिया है कि ये कैसा है। Do you want do you think I should buy it, तो मतलब मैं परचेज़ कर लूँ। तो कभी परचेज़ करने के लिए होता है, कभी उसको बुलाना होता है कि तुम भी यहाँ पे आके देख लो, कभी होता है कि बहुत वियर्ड या बहुत ऐसे स्केयरी नहीं है। तो जो भी सिचुएशन है उस हिसाब से आप इस चीज़ को थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हैं, ठीक है। अब हम लेते हैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का sample answer. So this is the sample answer. Same way we'll start. Hi Adam, I am currently at Franco Toy Shop. तो अब लोकेशन बतानी थी, टॉय शॉप लिखा हुआ है, नेम नहीं दिया हुआ है, but it's always a good idea कि आप कोई particular name low, that will always help you to get more score, you know अच्छे बैंड आते हैं। So I am currently at Franco Toy Shop and I have come across something truly unique. Unfortunately, I can't take a photo, but let me describe it to you in detail. Now this is the first part of the response जो common रहेगा। अब ये उस toy के बारे में है, right? So it's a small yellow robot with a cheerful and futuristic design. So बहुत छोटा सा yellow color का है, cheerful और futuristic design के साथ। It has a round dome shaped head with large blue lit eyes. तो इसके दो मतलब eyes है blue color की, ठीक है, और that resemble, resemble का मतलब क्या होता है, look like L E D screen. तो इसकी आंखें जो हैं वो एल ई डी स्क्रीन जैसी लग रही हैं और इसका डोम शेप्ड बड़ा ऐसे सर है। The body is cylindrical and compact with two mechanical arms and three legs that look like they can rotate and move. तो नीचे अगर आप देखेंगे रोटेटिंग डिस्क है, सो रोटेट हो सकती है। The robot's design is quite friendly and appealing. Appealing बहुत attractive है with a sleek modern look. I think Sarah would definitely love it. अब क्वेश्चन में आया था कि आपकी नीस के लिए आप लेना चाहते हैं, शायद उसे पसंद आएगा, तो ऑब्वियसली अगर आप अपने ब्रदर से बात कर रहे हैं तो नीस का नेम लेंगे, ठीक है। तो I think कि सारा को पसंद आएगा। अब इस टॉय के बारे में आपने डिस्क्राइब करना है, जो भी आपको लगता है आप उस टॉय के बारे में बोल सकते हैं। आप बोल सकते हैं कि ये रिमोट ऑपरेटेड है, म्यूज़िक इसमें चलता है, ठीक है ना, कुछ भी आप इसमें एक्सप्लेन कर सकते हैं। फिर closing, finally I think I have given you a good idea of what it looks like, do you think I should buy it for her. तो उस तरीके से आप इसको क्लोज कर देंगे, ठीक है। सो I hope ये टॉपिक आपको क्लियर हो गया है। So in the same way कोई भी टास्क एट आता है आप उसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करना, सो that कि मैं और भी नई नई वीडियोस फिर हिंदी में बनाऊंगी। Okay, keep learning with me, all the best.